अश्रोक्यान यूट्यूग चैनल आपका एक बार फिर से हर दिख स्वागत करता है दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं आप केस तरहां से अपने पती को अपने वश में कर अपनी बात को मनवा सकती है या फिर पती को गुलाम बनाकर उन्हें किसी प्राइस्तरी या लड़की से दूर रख सकती है दोस्तों जिन महिलाओं के शादी शुदा जीवन में सबसे बड़ी समस्या आती है कि उनका ही पती उन्हें नहीं समझ पाता शादी के समय तक तो आपके पती आपको बहुत प्यार करते हैं आपकी केर करते हैं आपकी फिकर करते हैं लेकिन जैसे समय बीतने लगता है आपके पती आपको इग्नोर करने लग जाते हैं किसी और को पसंद करने लग जाते हैं दोस्तो ऐसे में महिला क्या करें दो ही option बसते हैं दोस्तो या तो अपने पती से दूर हो सकती है उन्हें तलाग दे सकती है या फिर दोस्तो अपने पती को सुधार सकती है हम आपको यह नहीं कहेंगे कि आप अपने घर को बिल्कुली बर्बाद कर लीजिए हम आपको एक ऐस solution देंगे जिससे आप अपने घर को आबाद कर सकती है यानि अपने पती को वश में कर अपनी बात को भी मनवा सकती है और प्राइस्तरी अलड़की से भी हमेशा के लिए दूर रख सकती है दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल का मकसद सिर्फ आपकी समस्यों का सम्माधान सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और किसी भी गलत भावना से हमारे बताए गए टोटके उपायों का प्रयोग बिल्कुल भी ना कीजिए आपको इस उपाय को करने के लिए दोस्तों सिर्फ पांच काली मिरच के अवशकता होगी इ मंतर से अभी मंतरित कर लीजिए इसे साथ बार पती के उपर से उतारना होगा जब तक आप साथ बार नहीं उतार लेते जब तक आपको इस मंतर का चाप करना होगा उसके बाद बंद मुठी के उपर ही तीन बार पती का नाम लेकर फूक मारे और दोस्तों उसके बाद अप किसी सब्जी में डाल करे, किसी अन्य सम Mozart मेंं डाल कर आप अपने पती को खिला दीजिए बस, आपको इतना करना करना होगा ध्यान रहे। साफधानी से किसी को पता ना चले और दूसरा दूस्तो किसी भी गलत बहावना से अगर ना करे। अगर आप अपने पती को वश में करना चाहती हैं, पती को प्राइस सरी से दूर रखना चाहती हैं, या फिर पती के दिल में एक बार फिर से उसी प्यार को जगाना चाहती हैं, तो ये टोटका सिर्फ हम आपके लिए लेकर आए हैं, इस टोटके का परियोग कर बहुत सी महिल अवश्य लिख कर बेजिए वीडियो को जादा से जादा शेर कीजिए लाइक कीजिए योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे साथ तन तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद